कैसे हो दोस्तों, जय भारत। आप सब जानते हो Jio या Airtel या Vi क्या काफी तरीके से अच्छे तरीके से प्राइस हाइक किया है, बट कॉम्पिटिटर नहीं था ना, अभी कॉम्पिटिटर आ गया है। अगर आपको Jio Airtel Vi में रिचार्ज नहीं करना चाह रहे हो आप, तो आपके लिए सॉल्यूशन है। और यहां पे मैं बात कर रहा हूं BSNL का। अभी ये BSNL अच्छे से कंपीट देगा, कंपटीशन देगा with the help of Tata, Ratan Tata. हर एक चीज आपके सामने लेकर आया हूं और अच्छे से एक्सप्लेन भी करूंगा। चलिए साथ में रहिए। अगर वीडियो कहीं भी अच्छा लगता है तो भाई एक बार सब्सक्राइब कीजिए और उसके बाद लाइक कीजिए। अच्छा नहीं लगता है तो डिसलाइक कीजिए, बट कमेंट्स कीजिए आप कौन से नेटवर्क प्रोवाइडर का करते हो यूज। चलिए अभी देखिए, आपको ये पहले बात बोलते हैं कि आज के डेट में Jio नंबर वन है, Airtel number two, V I number three, BSNL number four में है। आप क्यों हैं ये भी आपके साथ शेयर करूंगा। अभी मैं कुछ रिचार्ज के बारे में आपको बताऊं। देखिए Jio, Airtel, Vi अभी सडनली नहीं हुआ कुछ, बहुत दिन पहले से ही ठीक हुआ था कि भाई Jio, Airtel, Vi ये हर एक network provider, telecom partner price hike करेगा और वो एट लास्ट हो चुका है। अभी Jio ने टैरिफ प्लान का प्राइस इंक्रीज किया, उसके एक दिन बाद Airtel, उसके एक दिन बाद वोडाफोन ने किया। अभी देखिए जो Jio, Airtel, Vi ये हर एक टेलीकॉम पार्टनर हमें चूना लगा रहा है। एक साल में बहुत बार प्राइस हाइक हुआ है। अभी फ्री का फंडा तो Jio ने ले आया था और Jio फ्री दे के दे के हमें इतना हैबिचुएटेड कर दिया है कि भाई अब आपको रिचार्ज करना ही है, विदाउट रिचार्ज आप कुछ नहीं कर पाओगे, क्योंकि आपको आपके माथे पे डेटा का वो कीड़ा अभी भी खुबला रहा है। तो चलिए अभी देखिए Jio का कुछ रिचार्ज के बारे में आपको बात करते हैं। देखिए एक साल का जो रिचार्ज है वो पहले था 2099 माने ट्रिपल नाइन, उससे पहले और भी कम था और आज के डेट में वो 3600 हो चुका है। तो 27% तक प्राइस इंक्रीज हुआ। अभी देखिए मैं दो जीबी का प्लान आपको आपके साथ शेयर कर रहा हूं। देखिए दो जीबी का प्लान अगर मैं आपको पॉपुलर प्लान के बारे में बताऊं तो 349 ये प्राइस हाइक होके हुआ है और यहां पे आपको दो जीबी पर डे मिलेगा और 28 डेज का वैलिडिटी मिलेगा। अभी एक कैच भी Jio ने यहाँ पे रख दिया है, unlimited two GB five G आपको तभी मिलेगा जब आप दो जीबी पर डे या उससे ऊपर रिचार्ज करोगे। अब ये सेम फॉर्मूला Airtel के लिए भी है। अभी देखिए आ, उसके बाद जो एक प्लान था 749 का, वो प्लान तो है बट यहाँ पे जो ड्यूरेशन वो यहाँ पे घटा दिया गया है। जैसे 72 डेज के लिए यहाँ पे आपको वैलिडिटी मिलेगा और दो जीबी पर डे, और इसके बाद बहुत सारे प्लान्स भी हैं। Airtel तो इससे भी बढ़कर प्राइस हाइक किया है और Vi के पास देखिए 5G नहीं है अभी तक, हर एक जगह में प्राइस हाइक करके बैठ चुका है। तो अभी BSNL, देखिए BSNL और रतन टाटा ये दोनों एक साथ मिलके 15,000 जो करोड़ वो यहाँ पे लगा के एक डेटा सेंटर यहाँ पे ओपन कर रहा है बहुत जल्दी, और यहाँ पे 5G आपको बहुत जल्द मिलेगा। अभी आपके मन में प्रश्न होगा कि BSNL के पास तो 4G ठीक से नहीं है, तो भाई ये हमें कैसे यहाँ पे अच्छा परि-, जो सर्विस वो प्रोवाइड करेगा, डेटा कैसे हमें मिलेगा हाई स्पीड। तो मान के चलिए कुछ एक साल के अंदर आपको 5G भी आपको देखने को मिल जाएगा। बट अभी आप ये भी जानते हो, खबर में आ रहा है बहुत सारे यूजर्स जो Jio में था, Airtel में था, वो अभी BSNL में पोर्ट करा रहा है और BSNL के ऑफिस में भाई लाइन ही लाइन है। क्यों ना करे, क्योंकि BSNL ने 249 का एक प्लान लॉन्च किया और यहां पे काफी घमासान हुआ और काफी अच्छे से कंपीट कर रहा है Jio, Airtel और Vi को। क्योंकि 249 पे और आपको हर डे दो जीबी डेटा प्लान मिलता है और आपको 100 एसएमएस पर डे और unlimited call भी मिलता है 45 डेज के लिए। ये काफी बेहतर है। अगर आप चाहते हो सिर्फ कॉल करना, डेटा आपको नहीं चाहिए, तो 99 रुपीज का प्लान ले कर लो और यहां पे आपको unlimited call भी मिल जाएगा। अगर आप मार्केट शेयर के बारे में बात करें तो यहां पे अगर मैं Jio की बात करूं तो यहां पे 40.3% Jio का मार्केट शेयर है, उसके बाद Airtel 33.1%, थर्ड में है Vi 18.8% और 7.46% है BSNL का जो फोर्थ में है। तो ये अभी थर्ड टू में जा सकता है with the help of the Indian government. अभी देखिए आपको सॉल्यूशन यही होता है कि भाई आप यहां पे जो 249 वो रिचार्ज कीजिए, या तो आप 99 का रिचार्ज कीजिए और घर में आपका लोकल वाईफाई जो है प्रोवाइडर उसको यूज कीजिए, आपको 200, 300, 400 में मिल जाएगा। अगर आपके पास लोकल वाईफाई जो प्रोवाइडर वो नहीं है तो आप भाई Jio में जा सकते हो, एयर फाइबर में, वहां पे भी आपको प्राइस कम मिलेगा। या तो आप Airtel में जाओ, वहां पे आपको 299 से प्लान मिल जाएगा। और कॉल करने के लिए आपके पास तो है ही 99 रुपीस के लिए प्लान जो BSNL अगर आप यूज करते हो तो। अब देखिए अगर आपके यहाँ पे Airtel Jio भी नहीं अवेलेबल है तो गांव में जाओ, गांव में रहो, शहर में रहो, हर एक जगह BSNL का जो ब्रॉडबैंड वो तो ही है। अब आप कहोगे हम जैसे जिस गांव में रहते हैं वहां पे नहीं है, आप नहीं जानते हो भाई अंदर से गया है तार, क्योंकि बहुत दिन पहले, बहुत साल पहले भारत सरकार और BSNL मिलके एक भारत इंटरनेट करके जो प्रकल्प वो चालू किया था और आपके गांव से गांव, शहर से शहर, हर एक जगह में वो तार गया है। अगर आपके गांव में BSNL का कोई ऑफिस नहीं है तो आप जाओ ना, आप जाके शहर में जाके ऑफिस जो है BSNL का वहां पे बोलो, समझाओ, वो आपको प्रोवाइड कर देगा। या तो आपके गांव में नहीं है तो दूसरे गांव में जाओ, वहां पे भी अगर BSNL का ऑफिस है तो वहां से भी आपको हेल्प कर देगा एंड जो इंटरनेट के लिए एंटेना वो देके आपको इंटरनेट प्रोवाइड कर देगा। और BSNL का जो इंटरनेट वो बहुत ही सस्ता है, एयर फाइबर वो आपको 199, 299 में देखने को मिल जाएगा। और आपको जो डेटा वो स्पीड भाई bsnl का स्पीड भी काफ़ी बेहतर है, मैंने यूज़ किया था वो भी काफ़ी बेहतर है। तो सॉल्यूशन तो यही है, अगर आप सॉल्यूशन चाहते हो तो भाई bsnl में आप जा सकते हो, 99 रुपीज़ का प्लान रिचार्ज करो कॉल के लिए, और उसके बाद आप एयर फाइबर में आओ या लोकल वाईफाई में आओ। और आप अगर आप घर में रहते हो तो वाईफाई यूज करो, बाहर में जाते हो तो भाई आप 249 जो प्लान है bsnl का वो रिचार्ज कर लो, भाई आप बचोगे। यहाँ पे 45 डेज के लिए 249 आप बचोगे। तो भाई पहले था रेशन होल्डर जो था, रेशन कार्ड होल्डर, उसके लिए था ये वाईफाई जो एयर फाइबर, अभी तो सबके लिए है। अब bsnl में, bsnl का आप इंटरनेट लेके आप खुद ही वहां पे वाईफाई के द्वारा इंटरनेट शेयर करो, आपका भी व्यवसाय होगा, आपका भी मुनाफा होगा, प्रॉफिट होगा। तो अभी ये Jio, Airtel, Vi को कड़ी टक्कर देगा bsnl, और देने दे दे अब स्टार्ट भी हो चुका है। हाँ, तो भाई इसको भाई खत्म करना चाहिए, इतना नहीं चलता है भाई। तो मेरा बात यही है कि जो Airtel है, Jio है, Vi है, इनको थोड़ा सा सोचना चाहिए था, थोड़ा सा सोचना चाहिए था, डरना चाहिए था। अब कंपटीशन तगड़ा हो चुका है, अब कौन जाने नया यूनिनॉर या आपका आइडिया या Vi या आपका एयरसेल, रिलायंस, टाटा डोकोमो, ये भी तो आ सकता है। तो देखते हैं क्या होता है। तो भाई सॉल्यूशन भी मैं आपको दे दिया है। आप में से कितने सारे लोग bsnl यूज करते हो अभी भी, मुझे कमेंट करना। और इससे नीचे भी प्लान है 159 सपोज 139, इस तरह का प्लान भी आपको bsnl में मिल जाएगा। चलिए और एक नया वीडियो में आपके साथ दोबारा मुलाकात होगा। धन्यवाद।